नमस्कार दोस्तों and welcome back to BkRs gardening channel. आप मेरे पीछे तरफ जो देख रहे हैं ये वही बेड है जिस बेड को मैंने एक्सपेरिमेंट किया था कि अगर आप उसमें ज़्यादा पानी दे देते हैं तो उसमें कौन सा mushroom जनरेट होंगे, उत्पन्न होंगे। तो ये देखिए, उसके साथ मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ कि ये जो मैंने पॉलीथीन बैग जो टगा के रखा है, अब देखिए मेरे पीछे तरफ भी है और ये ऊपर में भी कुछ है। ये एक्चुअली हमने एक्सपेरिमेंट के बेस में रखे हैं कि अगर क्या होता है, इसमें हम छोटा छोटा गैप कर दिए हैं कि देखते हैं इसमें mushroom हो पाता है कि नहीं। तो अगर इसमें mushroom हो जाता है तो उसके बाद हम क्या करेंगे, नेक्स्ट टाइम इसको इसमें पौधा लगा देंगे, तो जो बची हुई न्यूट्रिशन जो रहेगा वो पौधा पाके वो ऊपर ग्रोथ करेगा। जैसे कि मेरा चैनल आप देख पाएंगे, पहले से देख रहे होंगे कि मैंने पॉलीथीन कैरी बैग में भी ऐसे पौधे ग्रो किए हैं। दोस्तों अगर आप बिगिनर्स हो तो आपको इंडोर mushroom farming करना चाहिए, क्योंकि इंडोर mushroom farming में humidity, टेम्परेचर और एयर कंट्रोल में रह पाता है। वो कैसे? क्योंकि अगर आप बाहर में अगर mushroom का बेड लगाते हैं तो उसमें क्या-क्या दिक्कतें आएंगी। मान लीजिए टेम्परेचर बढ़ जाता है या तो फिर धूप गिर जाता है, तो आपको उसके ऊपर में पॉलीथीन बैग को लगाना पड़ेगा और आपको पेड़ के नीचे में लगाना पड़ेगा, क्योंकि डायरेक्ट सनलाइट अगर गिरता है तो mushroom का पिनहेड वो ख़राब हो जाएंगे। उसके साथ साथ अगर टेम्परेचर बढ़ जा रहा है तो उसके ऊपर water स्प्रे करना पड़ेगा, जैसे टेम्परेचर मेंटेन हो। हवा लगने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमको उसको बीच बीच में पॉलीथीन बैग को, उसका पॉलीथीन सीट को आपको निकालना पड़ेगा। तो ये सब दिक्कतों के वजह से मैं जितना भी बिगिनर्स है उनके लिए स्पेशल आज मैं ये वीडियो बना रहा हूँ कि आप क्या करें, छोटे से रूम में एडजस्टमेंट के रूप से mushroom farming कर सकते हैं। देखिए मैं इधर उधर जहाँ पाया हूँ वहीं पे mushroom का बेड टंगा दिया हूँ, पॉलीथीन में, कैरी बैग में, कुछ कुछ पॉलीथीन से मैं निकाल के ओपन में रख दिया हूँ। देखते हैं कि इसमें हमें सक्सेस होता है। अगर आप स्टार्टिंग है तो आप एक्सपेरिमेंट बेस में थोड़ा बहुत बेड आप डाल सकते हैं, लेकिन ज़्यादा आप इन्वेस्टमेंट फर्स्ट टाइम में मत कीजिए, क्योंकि आपको भी सीखना है। आपको सही humidity, सही टेम्परेचर और सही एयर, मॉइस्चर, सनलाइट, ये सब चीज़ों की आवश्यकता है। अगर आप अगर मेरे को कमेंट करते हैं तो मैं आपको बायोलॉजिकल एफिशिएंसी बता दूंगा। बायोलॉजिकल एफिशिएंसी का एक अलग सा वीडियो बनेगा, क्योंकि इसमें टोटल कैलकुलेशन रहता है। आप कितना पैडी स्ट्रॉ इस्तेमाल करेंगे, वैसे तो स्ट्रॉ अलग-अलग टाइप के रहते हैं, वो किस स्ट्रॉ में किस टाइप का आउटपुट मिलता है वो अलग है। आपको कितना बायोलॉजिकल एफिशिएंसी, कितना आप इन्वेस्टमेंट करेंगे तो कितना, कितना मीन्स आप कितना mushroom सीड, कितना आप खाना दोगे और कितना आप उसमें पैडी स्ट्रॉ जो प्यारा पराली है उसको आप इस्तेमाल करोगे तो कितना हमको आउटपुट मिलेगा, कितना किलो हमको mushroom मिलेगा, ये सब का कैलकुलेशन भी जानना ज़रूरी है। तो अगर आप मेरे को कमेंट करते हैं तो मैं इस बारे में भी आपको टोटल इन्फॉर्मेशन स्टडी के रूप में आप, मैं आपको बताने बता दूंगा। और ये मैं दिखा रहा हूँ आपको, ये देखिए, इसको मैं टॉप को उल्टा करके रख दिया था। अब देखिए देखिए इसमें कितना सारा गोबर mushroom जर्मिनेट हो रहे हैं। ये देखिए चारों तरफ भर भर के निकल रहे हैं। और इस तरफ देखिए क्या कमाल के हैं। अगर इतना mushroom अगर पैडी स्ट्रॉ का निकल जाते तो तीन गुना चार गुना ज़्यादा हमें प्रॉफिट मिल जाता। और आपको ये भी दिखा रहा हूँ, ये देखिए ये वो बैग में, और इस बैग में मैंने डेट भी दे दिया हूँ। ये देखिए इस तरह से अगर आप इसमें डेट दे देंगे तो आपको याद रहेगा कि ये देखिए आपको याद रहेगा कि आपने कब इन बेड को लगाया है। और साथ में ये बेड भी देखिए, अगर इसमें मॉइस्चर लेवल कम रहेंगे तो जो माइसीलियम है वो भी सूख जाता है। तो पानी अगर कम रहेगा तो भी तो भी दिक्कत है, ज़्यादा पानी रहेगा तो भी दिक्कत है। और ये बाहर में भी देखिए, यहाँ पे भी कुछ हम लोगों ने एक्सपेरिमेंट बेस क्या किए हैं, जिसमें mushroom ऑलरेडी दो महीना तक जो हुआ था उसको हमने फिर से स्टेरिलाइज किए हैं और इसको अभी सुखाने के लिए यहाँ पे रख दिए हैं। तो हम इसमें फिर से बेड बैठाएंगे और देखेंगे कि mushroom हो रहा है कि नहीं। अब हम दोस्तों दूसरा छोटा सा रूम में जा चलते हैं। यहाँ पे भी एक्सपेरिमेंट बेस मैंने आ, बेड लगाया है। ये भी मैंने जिसमें mushroom हो चुका था उसी पैरा बेड को दोबारा मैंने विसर्जन किया है और इसको लगाया है। अब देखिए ऊपर में भी यहाँ पे दो बैग लगा हुआ है, ये भी सेम है और सेम इसमें इसमें भी सेम मैंने डेट दे दिया है जैसे याद रहेगा। और इसमें भी हम देखते हैं, इसमें मॉइस्चर लेवल हमने कंट्रोल करके रखा है, सही मॉइस्चर लेवल इसमें रखे हैं, जैसे इसमें गोबर mushroom कम निकले या फिर ना के बराबर निकले। इसमें मैंने डेट दे दिया है। देखते हैं इसको हफ्ता भर तक लग जाएंगे। और ये और एक mushroom बेड को ये कैरी बैग पॉलीथीन बैग में रखा हूँ। इसको ऊपर वाला हिस्सा को हम खोल के रखे हैं, जैसे ऊपर में हवा हवा लगेगा और mushroom निकलेगा। बाकी देखते हैं। ये देखिए दोस्तों, इंक कैप mushroom निकलने के बाद कुछ Paddystraw mushroom भी इसमें हुए थे, जो मैं इसी video में कवर अप कर दे रहा हूँ।
ये देखिए इसमें दो mushroom हुआ है। इसको हम बाहर निकाल देंगे, इसमें थोड़ा सा हवा हम लगाएंगे।
आप देख के समझ जाइएगा कि ये वही बेड है जिसमें इंक कैप mushroom निकला था। निकल रहे हैं।